गुड मार्निंग इस्टुडेंट्स, हाव आर्यू, आई होप इस्टुडेंट्स, आज हम लोग इस वीडियो में, क्लास फॉर्थ के चैप्टर फिप्त का जो है, सेकेंड पार्ट लेखेंगे, और आज हम लोग यहाँ पे भसमा सुर के बारे में, आगे क्या होता है, उसके बारे में हम लोग आज जानेंगे, तो चलिए, स्टार्ट करते हैं, जो संसार के लोग थे, वो बहुत ही भैभीत हो गये थे, बहुत ही डर गये थे, क्यों डर गये थे, भसमा सुर के डर से, आतंग से, गाउंक के या पूरे संसार के लोग जो है, उससे डर गये थे, क्यों डर गये थे, क्योंकि भसमा सुर, जिसके भी सर पर हाथ रख देता था, वह आदमी जो है, राक के डेर में, जो है, हो जाता था, यानि वो राक में परिवर्थित हो जाता था, यानि जल कर राक हो जाता था, यानि उनको यह समझ में नहीं आ रहा था, या वे यह नहीं जानते थे, कि इस राच्छास को कैसे नियंत्रित किया जाए, कैसे वसमें किया जाए, So they hid in their houses and prayed that something would happen to stop him, इसलिए वे अपने घरों में रहकर प्रातना करते थे, कि कुछ ऐसा हो जिससे उस राच्छास को रोका जा सके, Now there was one thing that भसमा सूर enjoyed very much, Now there was one thing, यानि अब ऐसी बात होई थी, यानि there was one thing, अब एक ऐसी बात थी, that भसमा सूर enjoyed very much, भसमा सूर ने जो है बहुत अधिक जादा enjoy किया, आनन्द लिया, यानि अब बात ये थी, कि भसमा सूर ने या भसमा सूर बहुत अधिक आनन्द लिया, He loved to dance, वह जो है dance को पसंद करता था, निरित्ति को पसंद करता था, One day when he was walking through the town, एक दिन जब वह टाउन की ओर जो है वाकिंग कर रहा था, He suddenly heard the tinkling of anklets, वह जो है अचानक घुगरों की आवाजों को सुना, या पाजेब के आवाजों को सुना, तिन्कलिंग मनोता है खनखनाहट और anklets means आप पायल कर सकते हैं, पाजेब कर सकते हैं, तो जब वह टाउन की ओर जा रहा था, तो अचानक वह जो है घुगरों की खनखनाहट उसे सुनाई पड़ी, बसमासूर टर्ण टूवार्ड दा साउंड एंड इस्टूड इस्टिल, बसमासूर उस आवाज की तरफ मुड़ा एंड इस्टूड इस्टिल और वहाँ पे कड़ा हो गया, He saw a young woman dancing most gracefully, उसने वहाँ पे क्या देखा, एक जो है young woman, एक युवा अवरत, बहुत ही graceful सांदार तरीके से नित्य कर रही थी, The dancer too saw him, and in a state of running away in terror, करा, The dancer too saw him, dancer ने भी उस नित्य की ने भी उसे देखा, लिकिन हुआ क्या, लोग भस्मा सुर को देख कर भाग जाते थे, क्यों, क्योंकि उन्हें डर राता था कि वह उनके सर पर हाथ रख कर उन्हें राक में मिला देगा, लेकिन इसके अलामा इसके बावजूत किया हुआ, जो वो dancer थी, she asked, उसने कहा, या उसने पूछा, यानि यहां से आप देखिए, the dancer to saw him, डानसर ने भी उसे देखा, instead of running away in terror, यानि उसके आतंग से भागने के बावजूत या बजाय, she asked, उसने पूछा, उसे जो है उसके आतंग से भाग चाना चाहिए था, लेकिन उसने इसके बावजूत क्या किया, उसने जो है पूछा, can you dance like me, क्या तुम मेरे तरह नाच, डानस कर सकते हो, नाच सकते हो, of course, बिल्कुल, I can, मैं बिल्कुल डानस कर सकता हूँ, तुम्हारे जैसा, said the भस्मासूर, भस्मासूर ने कहा, बिल्कुल, मैं तुम्हारे जैसा डानस कर सकता हूँ, then do what I do, said the dancer, तब डानसर ने कहा, then do what I do, तब मैं क्या करूँ, या मुझे क्या करना चाहिए, that was a good time for भस्मासूर, भस्मासूर के लिए यह बहुत ही सुनहरा मौका था, बहुत ही सुनहरा टाइम था, he started dancing as gracefully, as the young woman, वह जो है, बहुत ही सांदार तरीके से नाचना start कर दिया, as the young woman, जैसे की young woman नाच रही थी, the dancer wheeled around and bent down and so did he, the dancer wheeled around, जो dancer थी, नर्ट की थी, वो wheeled मतलब चक्कर लगा गे थी, यानि चारोर घुम घुम के नाच रही थी and bent down और नीचे जुक रही थी and so did he, और ऐसा ही जो है भस्मा सुनने भी किया, वह जो है इसके चारोर घुम घुम के नाच रहा था और bent down और नीचे की तरब जुक जा रहा था, he touched her feet and stand up, she touched, वह अपने पैरों को छोई and stand up और खड़ी हो गई, he did the same, भस्मा सुनने भी ऐसा किया, यानि उसने भी अपने पैर को छुआ और खड़ा हो गया, she did all kinds of actions and भस्मा सुर copied each of them, जो नर्त की थी, she did all kinds of actions, उसने जो है सभी प्रकार के कारिको या सभी प्रकार के निर्तिको प्रस्तुत किया and भस्मा सुर copied each of them, और भस्मा सुनने उसके सफी dance को copy किया, यानि उसकी नकल करके सेम भस्मा सुनने भी वैसा ही dance किया, तब कह रहा है, जो नर्तकी थी, उसने अपने हाथ को अपने सर पर रखा and twilled एराउंड और एक जो है चक्कर लगाई यहां गोला लगाती है, उसने अपने सर पर अपने हाथ को रखा भसमा सुर डिड़ दा सेम, भसमा सुनने भी ऐसा ही किया what do you think, अब आप क्या सोचते हो कि क्या हुआ होगा happen next, अब आप क्या सोचते हो कि आगे क्या हुआ होगा या क्या आप जानते हैं कि आगे क्या हुआ in a second, कुछ ही second में, कुछ ही पल में, भसमा सुर वाज reduced to a pile of assets कुछ ही second में, भसमा सुर जो है, राक के ढेर में समाहित हो गया यानि, वह जलकर क्यासा हो गया, राक में मिल गया people rushed out to celebrate, जो गाओं के लोग थे, वे खुसी से बाहर कियो राए और उन्होंने celebrate किया, खुसी मनाया they wanted to thank the young dancer, वे उस young dancer का धन्यवाद करना चाते थे they looked around for her, वे अपने चारो ओर देखे, but they could not find her anywhere बस लेकिन वह उस डांसर को कहीं भी नहीं पा सके, तो यह आपका इस तरह से chapter 5th closed हो गया, और आप लोग इसको देखिएगा वीडियो को, समझेगा, thanks okay, thanks